सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसके ये गुलसितां हमारा। पर्वत वो सबसे ऊंचा हमसाया आसमां का, पर्वत वो सबसे ऊंचा हमसाया आसमां का, वसंतरी हमारा वह पासबां हमारा। मेरे प्यारे दोस्तों, देशवासियों, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं। देश के लिए, देश की उन्नति के लिए श्रेष्ठ समर्पण यही होता है कि हम अपना कर्तव्य निश्चित समय पर करते रहें और जैसे जैसे हम अपना कर्तव्य आगे बढ़ाते जाएंगे, हम देश की उन्नति के लिए अपना योगदान देते जाएंगे। तो पूरी ईमानदारी से, पूरी कर्तव्य निष्ठा से हमें अपने कर्तव्य पथ पर अग्रसर होना है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज 15 अगस्त 2024 है। चलिए शुरू करते हैं आज के अपने कर्तव्य, शुरू करते हैं आज के dainik rojgar samachar. तो पहली खबर यहाँ पर ये निकल के आ रही है कि UGC NET के लिए एक बड़ा बदलाव आपको देखने को मिलेगा। जो परीक्षा 26 तारीख को हो रही थी वो अब 27 अगस्त। तो दोस्तों, यहाँ जन्माष्टमी के कारण जो 26 अगस्त की परीक्षा थी वो अब 27 अगस्त को होगी। बाकी परीक्षाएं अपने नियत समय पर होंगी, यानी कि जिस डेट में परीक्षा होनी थी बिल्कुल उसी डेट पर होगी। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि जो परीक्षाएं 21 अगस्त से शुरू होकर 4 सितंबर तक चलने वाली हैं, उस केवल उसमें एक डेट का बदलाव किया गया है और वो, वो डेट है 26 अगस्त वाला। ठीक है, 26 अगस्त की परीक्षा 27 को होगी, बाकी परीक्षाएं अपने नियत समय पर करवाई जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। देखो, बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव को कोर्ट का अवमानना नोटिस मिला है और मामला जो है ये बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती का है। तो बहत्तर हज़ार बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती, ये भर्ती कब आई थी? ये 2012 में भर्ती आई थी और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 2011 में भी एक भर्ती आई थी बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस की ही, यानी कि एक ही भर्ती की दो विज्ञापन जारी हुए थे और अंततः जो ये भर्ती हुई थी वो 2011 वाले विज्ञापन से हुई थी। तो आदेश ये आया था कि 2012 में जितने भी अभ्यर्थियों ने अलग-अलग जनपदों में आवेदन किया था उसमें एक जनपद में आवेदन करने के लिए पाँच सौ रुपये जमा करने थे। तो इस प्रकार से बहुत सारे अभ्यर्थियों ने बहुत सारे जनपदों में, क्योंकि कितने जनपदों में आप आवेदन करेंगे इसके लिए कोई बाध्यता नहीं थी, तो बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे जनपदों में आवेदन किया हुआ था। तो उस फीस को वापस करने की बात यहाँ पर की गई थी, लेकिन ये फीस अभी तक वापस नहीं हो पाई है। इसके लिए एक याचिका जो है डाली गई है हाई कोर्ट में। तो खबर ये आ रही है कि हाई कोर्ट ने बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के सचिव को अवमानना नोटिस को जारी किया है। कोर्ट ने पूछा है कि बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस सहायक अध्यापक भर्ती के अभ्यर्थियों के आवेदन शुल्क लौटाने के आदेश का पालन क्यों नहीं किया गया, अवमानना की कार्रवाई क्यों न चलाई जाए। न्यायमूर्ति सलील कुमार राय की अदालत ने विनय कुमार पांडे व अन्य की अवमानना याचिका पर यह आदेश दिया है। याची वकील अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी ने दलील दी कि बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस सहायक अध्यापक भर्ती का विज्ञापन 2012 में जारी किया गया था। बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों ने कई जिलों में आवेदन किए। बाद में भर्ती रद्द होने पर अभ्यर्थियों ने आवेदन शुल्क वापस करने के लिए याचिका दाखिल की। तो हाई कोर्ट ने 6 नवंबर 2023 के आदेश से परिषद को दो माह में अभ्यर्थियों का आवेदन शुल्क वापस करने का निर्देश दिया था और इस आदेश का आज तक अनुपालन नहीं किया गया, जिसे लेकर अवमानना याचिका दाखिल की गई। कोर्ट ने परिषद के सचिव को 4 नवंबर तक का जवाब मांगा है। तो चलो ये मामला जो था वो 4 नवंबर तक गया है, लेकिन यहाँ पर पैसे वापस क्यों नहीं किए, ये सवाल यहाँ पर पूछा गया है। और थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं, ज्ञानवापी वजूखाने के सर्वे पर सुनवाई बाईस अगस्त को होगी। और एक और भी खबर है कि मथुरा में जन्माष्टमी पर भीड़ प्रबंधन पर सुनवाई 28 को होगी। हाई कोर्ट ने केंद्रीय विधि मंत्रालय से नोटरी के अधिकार के दायरे में दायरे के बारे में जवाब मांगा है। तो कुछ ऐसी खबरें भी हैं। और सीएम तक पहुंचा लंबित शिक्षक भर्ती का मामला, तो मामला यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती और जी हाँ टीजीटी पीजीटी भर्ती का भी है। यहाँ पर अभ्यर्थियों ने एक ज्ञापन दिया था जो कि मुख्यमंत्री तक पहुंचाना था और ये काम किया है पूर्व मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने। उन्होंने सीएम से मिलकर अभ्यर्थियों का पक्ष रखा है और मांग वही है कि जो रिक्त पद हैं अभी, क्योंकि ये 2022 की वैकेंसी है तो अब तक बहुत सारे पद रिक्त हुए हैं, तो रिक्त पदों को जोड़ते हुए एक इसका एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर किया जाए और शिक्षा सेवा आयोग में अस्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति कर दी जाए। तो इसी के लिए यहाँ पर एक ज्ञापन अभ्यर्थियों ने सौंपा था पूर्व मंत्री एवं शहर पश्चिमी के विधायक सिद्धार्थनाथ सिंह को, और उन्होंने आश्वासन दिया था कि वो मुख्यमंत्री से मिलकर बात रखेंगे। और फिलहाल कुछ दिनों पहले प्रतियोगी छात्र मोर्चा ने विक्की खां के नेतृत्व में प्रतियोगियों ने सिद्धार्थनाथ सिंह को ज्ञापन देकर लंबित भर्ती परीक्षाओं का मुद्दा उठाया था। मंत्री ने उन्हें आश्वस्त किया था कि वो लखनऊ जा रहे हैं, मुख्यमंत्री से मिलेंगे और फिलहाल ये बात अब मुख्यमंत्री तक पहुंचाने की बात सामने आ रही है। तो प्रतियोगी छात्रों ने ज्ञापन के माध्यम से कहा था कि शिक्षा सेवा चयन आयोग में अस्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति न होने के कारण अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 1017 पदों और अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में टीजीटी पीजीटी के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर दो साल से शिक्षक भर्ती लंबित है। तो इसको जो है, और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को प्रवक्ता जीआईसी का अधियाचन न मिलने के न प्रवक्ता जीआईसी का अधियाचन मिलने के बावजूद समकक्ष अर्हता स्पष्ट न होने से भर्ती अटकी है। साथ ही साथ यहाँ पर मुद्दा उठा है खंड शिक्षा अधिकारी का भी कि खंड शिक्षा अधिकारी के पदों का भी अधियाचन मिल चुका है, लेकिन इस मामले में भी समकक्ष अर्हता स्पष्ट न होने से भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो पा रहा है। एलटी ग्रेड का भी मसला यहाँ पर उठाया गया है। तो फिलहाल सारी चीज़ें जो हैं वो मुख्यमंत्री के संज्ञान में ला दी गई हैं, ये अब तक की बड़ी खबर है। और देखो यहाँ पर मऊ जनपद से जो कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय हैं उसमें संविदा के आधार पर 11 माह उनतीस दिन या फिर 28 फरवरी 2025 जो भी पहले हो के लिए आ, केवल महिला योग्यताधारी अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं शिक्षक भर्ती के लिए। इसमें पूर्णकालिक शिक्षिका का भी पद है और अंशकालिक शिक्षिका का भी पद है। तो पूर्णकालिक शिक्षिका में केवल गणित के लिए पद है एलिजिबिलिटी रहेगी पीसीएम वर्ग से प्रशिक्षित स्नातक और उच्च प्रा, उच्च प्राथमिक स्तर की टीटी पास हो और मानदेय रहेगा चौबीस हज़ार दो सौ रुपये। अंशकालिक शिक्षिका गृह विज्ञान, कला और क्राफ्ट के लिए भी है, जिसमें आपको मानदेय मिलेगा दस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये। बाकी जो पद हैं वो मुख्य रसोइयाँ, सहायक रसोइयाँ और चपरासी के पद हैं। आवेदन आप कर सकते हैं कब तक? तीस अगस्त तक आपको आवेदन करना है। पूरी जानकारी आपको Mau dot N I C dot in पर मिल मिल जाएगी और ये विज्ञप्ति भी आपको इसी वेबसाइट पर मिल जाएगी। इसके अलावा आप studywithgyanprakash dot com पर जाकर भी ये पूरा विज्ञापन देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, आवेदन भी कर सकते हैं। और ध्यान दीजिएगा कि जो आवेदन है वो आप कैसे कर पाएंगे, तो आवेदन केवल आपको रजिस्ट्री से करनी है, ठीक है। होता है रजिस्ट्री, रजिस्ट्री करना है आपको और इस प्रकार से करना है कि ये तीस अगस्त तक, ध्यान दीजिएगा तीस अगस्त तक शाम पाँच बजे तक यह कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी मऊ निकट फातिमा हॉस्पिटल के पते पर पहुंच जाए और ये केवल पंजीकृत डाक से ही भेजा जाना है। तो ध्यान दीजिएगा कि ऑनलाइन आवेदन इसमें नहीं है। और पुलिस भर्ती की पुनर् परीक्षा तिथियों में बंद रहेगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय। तो पुलिस भर्ती पुनर्परीक्षा की तिथियों में इलाहाबाद विश्वविद्यालय बंद रहेगा। पुनर्परीक्षा तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीस और इकतीस अगस्त को प्रस्तावित है। तेईस और तीस अगस्त को छोड़कर बाकी तिथियों पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय में साप्ताहिक अवकाश है। अपर सचिव के प्रस्ताव पर कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव ने तेईस और तीस अगस्त को इलाहाबाद विश्वविद्यालय बंद रखने के लिए मंजूरी दे दी है। तो ये भी ध्यान दीजिएगा। और इसी के साथ आज की सारी न्यूज़ अपडेट समाप्त होती है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर सेशन आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोगों से एक सवाल करना चाहूँगा कि अगर नियमित तौर से किसी प्रतियोगी परीक्षा के लिए क्लास शुरू की जाए इस चैनल पर, तो कौन सी परीक्षा है जिसकी तैयारी आप करना चाहेंगे? तो अगर आप हमसे जुड़कर अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।